नमस्कार, मैं हूं अमित और एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे इस YouTube channel dreamcity tutor में। ओके, तो आपको यहाँ पे मिलेगी आज की नेक्स्ट टॉपिक। आज की जो हमारी टॉपिक है वो आज थोड़ा सा और आगे मैं बढ़ाता हूँ। तो किस तरह से हम लोग एनिमेट कर सकते हैं, वर्क में ले सकते हैं अपने फाइल को, वो हम लोग देखेंगे आज की इस क्लास में। और ये क्लास भी बहुत इंपॉर्टेंट है because अगर आप नए हो और आप सीखना चाहते हो प्रॉपर वे में after effects को, तो ये क्लास भी आपको बहुत बहुत ज़रूरी है आपको केयरफुली देखने के लिए। तो लास्ट तक बने रहिएगा इस सॉफ्टवेयर में। तो चलिए सीधा चलते हैं अपने कंप्यूटर में और देखते हैं कि हम लोग क्या नया सीख सकते हैं आज के इस टॉपिक में। ओके, तो मैं फिर से आ जाता हूँ न्यू कॉम्पोजिशन में। तो आपको क्या करना है, सिर्फ सिंपल सा न्यू कॉम्पोजिशन को क्लिक कर दो एंड then यहाँ पे आपको ओके कर लेनी है। सिंपल वे में आप कर लो ओके। तो ये हमारी आ गई यहाँ पे थाउजेंड एटी पी वाली यहाँ पे कॉम्प। अब आपको करना क्या है, कुछ फुटेज आपको लेके आने हैं यहाँ पे। तो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ इजी वे में कि किस तरह से आप यूज़ में करोगे या फिर किस तरह से आप मोशन ग्राफिक क्रिएट कर सकते हो बहुत ही बेसिक तरीके से। तो सबसे फर्स्ट मैं क्या करता हूँ, मैं चला जाता हूँ फ़ोटोशॉप में एंड then Photoshop से मैं कुछ इमेज को कट करके लेकर आता हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि मैं इस कार को एनिमेट करूँ after effects में, बट मुझे यहाँ पे इस कार को लेके जाने हैं अलग-अलग पार्ट्स में, अलग-अलग इन द सेंस फर्स्ट आपको चीज़ अलग से लेने हैं एंड then wheels को आपको अलग लेके जाने हैं। तो आप इसको कैसे सेपरेट करोगे वो देखो, बहुत ईजी वे में बता देता हूँ। जिसे फ़ोटोशॉप नहीं आती है वो भी ये काम कर सकते हैं। तो सबसे फर्स्ट आपको करना क्या है, यहाँ पे आप चले जाओ एंड then object selection में सिर्फ कार को इस तरह से सिलेक्ट कर लो। तो प्रॉपरली आप कार को पहले सिलेक्ट कर लेना यहाँ पे। तो एक बार कार सिलेक्ट हो जाए यहाँ पे सी, तो इसे आपको कंट्रोल जे कर देना। Control J means layer via copy. तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपको कार मिल गई होगी कुछ इस तरह से। तो ये कार एक बार हो जाए यहाँ पे, तो आपको करना क्या है, इसे आप फाइल में चले जाओ एंड then, और सबसे बड़ी बात क्या है, जब भी आप मान लो कार को इस तरह से क्रॉप करते हो ना, तो आपको यहाँ पे बहुत सारी ब्लैंक स्पेस मिलेगी, ओके, जिसको हम लोग निगेटिव स्पेस भी बोलते हैं। तो मुझे क्या करना है, इस निगेटिव जो स्पेस है उसे आपको क्रॉप करने हैं या डिलीट करने हैं। तो आपको चले जाने हैं इमेज पे एंड then यहाँ पे आपको ले लेना है ट्रिम। तो ट्रिम ट्रांसपेरेंट पिक्सल रखो, लेफ्ट टॉप सब कुछ रख लो एंड then okay को क्लिक कर देना। तो ये हो गई है ट्रिम। अब आपको इसको सेव कर लेना है पीएनजी फाइल फॉर्मेट में, ओके। तो PNG means portable network graphic होते हैं, जिसमें आपका जो अल्फा चैनल होता है वो बैकग्राउंड को ट्रांसपेरेंट कर देता है। तो इसके लिए हम लोग जब भी सेव करते हैं वो पीएनजी फाइल फॉर्मेट में ही रखते हैं। तो आप फाइल में जाओ एंड then यहाँ पे आप जाकर क्या करना है, इसको सिंपल वे में एक्सपोर्ट कर दो एज पीएनजी। तो फर्स्ट यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट कर लो आप, जहाँ पे आपको सेव करके रखनी है अपनी फाइल को। तो कार के अंदर में मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लिख देता हूँ लाइक बॉडी या फिर कार भी लिख दो, कोई प्रॉब्लम नहीं। मैं यहाँ पे कार लिख देता हूँ एंड then PNG में मैं इसे सेव कर देता हूँ। तो फर्स्ट काम तो आपको यही करना है कि उसे as a PNG save कर लेना है अपने सिर्फ कार को। कंट्रोल जेड कर दो because मैं फिर से आ जाता हूँ कंट्रोल जेड में and then control D, D select हो जाते हैं आपके सिलेक्शन। अब मैं आऊँगा यहाँ पे, मैं ना कार के व्हील को सिलेक्ट करना चाहता हूँ, तो कोई भी एक व्हील आप सिलेक्ट कर लो, डजेंट मैटर, बट पूरा फ्रंट फेस होने चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ एलिप्टिकल शेप में, shift and then alt press कर लो एंड then आप सिलेक्ट कर लो कुछ इस तरह से। Okay, shift and alt press करने का मेन रीज़न क्या है कि आप बहुत ही ईजी वे में uh, आप सर्कल क्रिएट कर सकते हो, वरना ये एलिप्टिकल शेप भी क्रिएट हो जाएगी। तो प्रॉपर अगर आपको सर्कल क्रिएट करना है तो shift alt and then drag it. After that again control J कर दो आप। कंट्रोल जे करोगे तो यहाँ पे लेयर वाया कॉपी हो जाती है कुछ इस तरह से। एंड then file में जाकर मैं, सॉरी इमेज में जाकर मैं इसे भी ट्रिम कर देता हूँ। तो यहाँ पे ट्रिम हो गए यहाँ पे। ओके, एंड then इसे भी मैं सेव कर देता हूँ, file and then export as PNG. तो सेम फोल्डर में डाल देता हूँ जिसमें मेरा कार था, आई मीन जिसमें मेरी कार थी, तो उसी में मैं सेव कर देता हूँ यहाँ पे। अब मेरा फ़ोटोशॉप का कोई काम है नहीं तो मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ because मैंने दोनों फाइल को एज पीएनजी सेव कर रखा है। तो मैं इसे क्लोज़ कर देता हूँ यहाँ पे एंड then again आ जाता हूँ अपने सॉफ्टवेयर पे। तो यहाँ पे मुझे करना क्या है, मुझे इंपोर्ट करने हैं अपने फुटेजेस को। तो डबल क्लिक कर दो यहाँ पे एंड then desktop में आप देख सकते हो यहाँ पे मेरे पास कार एंड व्हील दोनों ही हैं। तो आपको यहाँ पे इंपोर्ट कर लेना है, दोनों को आप इंपोर्ट कर लो, दोनों फुटेजेस को। एंड then सबसे फर्स्ट में आप रख लो यहाँ पे कार। तो आप देख सकते हो कार मेरे यहाँ पे आ गई है। ओके, तो कुछ इस तरह से कार को आप ले लो। शिफ्ट प्रेस करके भी आप इसको छोटे बड़े कर सकते हो, रिसाइज कर सकते हो। और एक चीज़ बहुत बड़ी अच्छी चीज़ है यहाँ पे यार, जो कि प्रीमियर में मिसिंग है, पता नहीं क्यों प्रीमियर वाले आपको यहीं पे जो हमारा फुटेज है उसको मूव करने नहीं देता है। ओके, बट After Effects में आप डायरेक्टली यहाँ पे मूव कर सकते हो, प्लेस कर सकते हो जहाँ पे भी आपको चाहिए होगी। और दूसरी चीज़ है कि जो भी मैं बना रहा हूँ After Effects में उसके जो भी फुटेजेस है वो मैं अपलोड कर दूंगा अपने जी ड्राइव में, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो उसका जो लिंक है वो मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो मान लो कि मैंने यहाँ से ड्रैग एंड then यहाँ पे मैंने ड्रॉप कर दिया है, बट आप देख सकते हो कि मेरे जो क्वालिटी है यहाँ पे कार की वो अच्छी नहीं है because of कि मैंने यहाँ पे जो क्वालिटी है वो क्वार्टर में रखा हुआ है। तो आप यहाँ पे ना फुल कर दो, क्योंकि मैं कुछ हेवी वर्क कर नहीं रहा हूँ यहाँ पे, तो आप फुल पे रख लो। एंड then आप देख सकते हो कि अभी इसकी जो क्वालिटी है वो काफ़ी इन्हांस्ड हो गई है। तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ कार को। ओके, आ, उसके बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कार आ गई, यहाँ पे हमारे यहाँ पे अगर आप देखोगे इस लेयर पे तो कार आ गई है। नेक्स्ट मुझे चाहिए यहाँ पे व्हील्स को भी, तो मैं एक व्हील मेरे पास ऑलरेडी है तो मैंने सेलेक्ट किया and then drag and drop कर दिया कार के ऊपर वाले लेयर पे, सी। एंड then इसे भी मैं क्या करूँगा, यहाँ पे लेके आ जाता हूँ, फाइन। एंड then scroll से आप जूम इन जूम आउट कर सकते हो and then middle mouse button से आप इसको पैन कर सकते हो या मूव कर सकते हो।
एंड then आप छोटे कर दो, अगेन शिफ्ट प्रेस कर लेना एंड then थोड़ी सी छोटी साइज़ कर लो आप। ओके, तो आप कवर कर लो बैक वाले जो हमारे व्हील्स हैं उसे आपको थोड़े से कवर अप करने हैं। तो I think इतनी काफ़ी है यहाँ पे। तो एक तो मेरा यहाँ पे हो गया, एक व्हील मैंने लगा दिया यहाँ पे। एक और मुझे चाहिए होएगा जो हमारे फ्रंट पे है। ओके, तो रियर व्हील का काम हो गया, फ्रंट व्हील भी मुझे चाहिए होंगे। तो आपको यहाँ पे जब भी चाहिए होगा, अगर आपको एक कॉपी बनानी है, डुप्लीकेट करनी है, तो कंट्रोल प्लस डी यूज़ कर लो। तो कंट्रोल प्लस डी से डुप्लीकेट होती है, तो मैंने डुप्लीकेट यहाँ पे कर दिया है। एंड then आप इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो जहाँ पे आपके फ्रंट व्हील है। तो मेरे पास rear and then front wheel दोनों आ गए हैं यहाँ पे, दोनों व्हील्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे आ चुकी है कुछ इस तरह से इमेजेस, I mean footage. तो अभी मुझे करना क्या है, सबसे फर्स्ट में मुझे कार को ड्रैग करना है उस तरफ। ओके, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कार को क्लिक कर दूंगा एंड then car की पोजीशन चेंज कर दूंगा यहाँ से वहाँ तक। ओके, अब एक चीज़ तो है कि अगर आप करना चाहो तो इंडिविजुअली आप चाहो तो इसको यहाँ से वहाँ लेकर जा सकते हो, या फिर यहाँ पे एक बहुत अच्छी चीज़ है जिसको हम लोग बोलते हैं पेरेंट। अब पेरेंट होता क्या है वो मैं थोड़ा सा सिखा देता हूँ या बता देता हूँ यहाँ पे, वो भी बहुत ज़रूरी है कि जैसे कि मान लो मैं कार को ऐसे मूव कर रहा हूँ ना, तो उसके साथ साथ ना ये दोनों व्हील्स अपनी जगह पे रुक जा रहे हैं। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे ये जो आपको यहाँ पे स्पायरल दिख रही है ना, इस स्पायरल को उठा के ना कार के ऊपर ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो एंड then जो रेयर वाले व्हील्स हैं उसको भी ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो। इससे क्या होता है कि वो एक लिंक बन जा बना लेता है, मीन्स कि आप कार जहाँ लेकर जाओगे उसके साथ साथ अटैच होकर व्हील्स भी चली जाएगी आपके साथ साथ। ओके, तो यहाँ से पेरेंट एंड चाइल्ड आप रिलेशन क्रिएट कर सकते हो। इसका मतलब होता है कि जहाँ जहाँ पेरेंट जाएंगे चाइल्ड उसके पीछे पीछे जाएगा। तो आप देख सकते हो कि जब आप यहाँ से मूव कर रहे हो तो दोनों व्हील्स इसके साथ साथ मूव कर रही है। ओके, तो बहुत सिंपल कॉन्सेप्ट है। आपको जस्ट ये जो आपको स्पायरल दिख रहे हैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है कार के ऊपर में। दोनों व्हील्स के स्पायरल को ड्रैग एंड ड्रॉप कर देनी होती है कार पे, बस that's it, car के ऊपर। एंड then दूसरा ऑप्शन है, आप यहाँ से भी सेलेक्ट करके कार को चूज़ कर सकते हो, यहाँ पे भी सिलेक्ट करके कार को चूज़ कर लो, मीन्स बता दो कि भाई मेरे को अटैच करने हैं या फिर पेरेंट में बनाने हैं कार को। ठीक है, तो एक बार ये जब हो जाए तो आप अपने कार को मूव करा सकते हो। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, सिर्फ कार की पोजीशन चेंज करूँगा, व्हील्स की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी उसके साथ अटैच्ड है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाऊँगा एंड then मान लो कि मैं चला जाता हूँ टेन सेकेंड्स, इतने नहीं रखता हूँ मैं, टेन काफ़ी है मेरे लिए। तो टेन सेकेंड्स भी बहुत स्लो हो जाते हैं, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, I mean five seconds तक काफ़ी है, तो मैं फाइव फाइव सेकेंड्स तक मैं ले लेता हूँ। एंड then five second में मैंने इसको शिफ्ट प्रेस करके आगे तक कर दिया।
तो शिफ्ट प्रेस करोगे तो स्ट्रेट लाइन क्रिएट होगी, पोजीशन जो है वो स्ट्रेट ही रहेगी कुछ इस तरह से। आप देख सकते हो जो कार का मूवमेंट है वो फाइव सेकेंड्स तक ही है यहाँ पे। सी तो एक बार एनिमेशन हो जाए तो अभी मुझे उसके व्हील्स के ऊपर भी वर्क करना है। तो फर्स्ट काम मैंने यहाँ पे सिर्फ पोजीशन को किया है, सिंपल वे में मैंने पोजीशन पे वर्क किया है। ओके, तो मैंने क्या किया था, सबसे फर्स्ट मैंने क्या किया, यहाँ पे इनेबल कर दिया था अपने पोजीशन को। मीन्स फर्स्ट मैंने पोजीशन को यहाँ पे फिक्स कर रखा है। ओके, कि भाई वहीं पे रुको। एंड then यहाँ पे मैं चला जाता हूँ फाइव सिक्स सेवन सेकेंड्स पे या टेन सेकेंड्स ही ले लेता हूँ। एंड then ten seconds में मैं क्या करूँगा, इसकी पोजीशन चेंज कर देता हूँ। मीन्स यहाँ से मैं बोलता हूँ कि शिफ्ट प्रेस करके कि तुम भी आगे आ जाओ यहाँ पे। सी तो सिंपल वे में हमारी पोजीशन चेंज हो गई है कार की। सी कुछ इस तरह से। अभी मुझे क्या करना है, व्हील्स तो आप देख रहे होगे, अगर आप यहाँ पे एनिमेट करोगे तो व्हील, व्हील पे तो कुछ हो ही नहीं रहा है, व्हील अपने जगह में स्टैटिक है। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे व्हील की एनिमेशन करनी है। तो मैं आता हूँ अभी इसके बाद में आता हूँ यहाँ पे, इसको क्लोज़ करो एंड then यहाँ पे आ जाओ व्हील पे। तो ये हमारा जो व्हील है वो है रेयर व्हील। तो इस पे सिर्फ आपको रोटेशन के ही ऊपर वर्क करना है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे क्लिक करूँगा एंड then यहाँ पे आर प्रेस कर दो, R in the sense rotation, and then यहाँ पे आपको स्टॉप वॉच पे क्लिक कर देना है। तो स्टॉप वॉच पे पहला जो पोजीशन है या रोटेशन वो ज़ीरो पे रखता हूँ एंड then आप चले जाओ यहाँ से टेन सेकेंड्स पे। टेन सेकेंड्स में आपको करना क्या है, इसकी रोटेशन ले सकते हो। अब देखो वन रोटेशन 360 डिग्री की होती है, तो अगर आपको थ्री या फोर टाइम्स आपको रोटेट करने हैं अपने व्हील्स को क्लॉकवाइज और काउंटर क्लॉकवाइज, तो यहाँ पे आपको ले लेने हैं। फॉर एग्जांपल मैं लेता हूँ थ्री टाइम्स रोटेशन। तो जब थ्री टाइम रोटेशन हो रहा है ना, तो ये देखो थोड़ा सा रिवर्स हो रहा है। ओके, तो यहाँ पे अगर आपको दिखाऊँ मैं अपने व्हील के जो रोटेशन है वो उल्टे घूम रहे हैं, राइट। कार यहाँ जा रहा है, व्हील उल्टा चल रहा है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो इसके रोटेशन है कंट्रोल जेड कर दो एंड then last में जब आप जाओगे तो यहाँ पे आपको करना क्या है, जो फर्स्ट वाले हमारे यहाँ पे ऑप्शन है उसे माइनस थ्री कर दो। माइनस थ्री में करने से ये क्लॉकवाइज, काउंटर क्लॉकवाइज घूमने स्टार्ट हो जाएंगे। सी अब ये प्रॉपर वे में हमारा रोटेशन हो रहा है हमारे व्हील। सेम चीज़ मुझे करने है यहाँ पे भी, मैं क्या करूँगा सेकेंड नंबर पे भी मैं चला जाता हूँ एंड then यहाँ पे ट्रांसफॉर्म में जाकर मैं ले लेता हूँ, या तो आप आर प्रेस करो रोटेशन के लिए या फिर मैं यहीं पे रोटेशन को क्लिक कर देता हूँ एंड then चले जाता हूँ टेन नंबर पे। एंड then ten number पे मैं क्या करूँगा, इसकी रोटेशन अगेन सेम रखना आपको, मीन्स माइनस थ्री ही रखना है। तो आप देख सकते हो अभी जो आपके जो यहाँ पे एनिमेशन है वो कुछ इस तरह की एनिमेशन है। सी तो आपकी कार भी चल रही है एंड then उसके साथ साथ व्हील्स भी चल रहे हैं हमारे कुछ इस तरह से।
तो इस तरह की आप तो इस तरह से आप अपने एनिमेशन कर सकते हो अपने इमेजेस के ऊपर में। तो मैंने इस तरह से मैंने करके आपको दिखाया है कि किस तरह से बना सकते हो। और मैं चाहता हूँ जैसे क्रिकेट मैच आप देखते हो तो क्रिकेट मैच के नीचे में भी एडवर्टीज़मेंट वाले बैनर आते हैं कुछ वैसे बनाने के लिए। तो आप क्या करो, यहाँ पे मैं कुछ एक दो और एलिमेंट ऐड कर देता हूँ। तो ईजी है इसलिए मैं बता देता हूँ कि लाइक मुझे क्या करना है, मैं राइट क्लिक करता हूँ यहाँ पे एंड then यहाँ पे न्यू पे आप चले जाओ। न्यू में जाकर मैं एक सॉलिड कलर डाल देता हूँ बैकग्राउंड पे। तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया और मैं चाहता हूँ कि वाइट कलर मैं रख लेता हूँ एज अ बैकग्राउंड यहाँ पे। सी, तो मैंने वाइट कलर ऐसे कुछ रख लिए यहाँ पे एज अ बैकग्राउंड। ओके, और मैं क्या करूँगा, क्लिक करूँगा यहाँ पे, अगेन क्लिक कर दो एंड then इस जो वाइट कलर है उसको थोड़ा छोटे साइज़ में कन्वर्ट कर देता हूँ। तो मैं स्केल को पहले तो यहाँ पे आप अनलॉक करो एंड then इससे थोड़े से साइज़ में बड़े कर लो जितना मुझे चाहिए होएगा एंड then height थोड़ी कम कर देता हूँ मैं यहाँ पे। सी, तो हाइट इतनी रखता हूँ मैं एंड then इसको यहाँ से उठा के यहाँ रख दो। तो ये आप देख सकते हो। लेकिन क्या है कि ये सबसे ऊपर में है हमारे वाइट कलर, इसलिए ये क्या किया सभी को हाइड कर दिया है। तो आपको इसे नीचे लेके आना है, सबसे नीचे लेके चले जाओ। तो आप देख सकते हो कि क्रिकेट मैच में आप हमेशा देखना है ऐसे दिखेंगे कि कुछ भी अगर क्रिकेट मैच चलता रहता है यहाँ पे एंड then उसके नीचे में कोई भी एडवर्टीजमेंट चल रहे हो तो किसी कार के हो सकते हैं या कुछ भी हो सकते हैं, कोई भी बैनर चलता रहता है। तो मैंने कुछ वैसे ही यहाँ पे बना लिए हैं बैनर के लिए कि ऐसा कुछ हो रहा है। एंड then यहाँ पे कुछ टेक्स्ट भी लिख देता हूँ मैं। लाइक मैं क्या करूँगा, यहाँ पे टेक्स्ट पे आप चले जाओ एंड then यहाँ पे लिख दो लाइक कैस्ट्रॉल इंजन ऑयल। तो मैंने लिख दिया कैस्ट्रॉल इंजन ऑयल, कुछ इस ऐसे थोड़े से साइज़ में बड़े कर लो आप। यहाँ से शिफ्ट प्रेस करके भी आप साइज़ को इंक्रीज एंड डिक्रीज कर सकते हो। यहाँ पे ये कैस्ट्रॉल इंजन ऑयल आ गए हैं कुछ ऐसे। सी, तो मैं चाहता हूँ कि जब ये क्रॉस करे यहाँ के बाद से कैस्ट्रॉल जो इंजन ऑयल है ना वो दिखना स्टार्ट हो जाए। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जो कैस्ट्रॉल वाले जो टेक्स्ट मैंने यहाँ से सिलेक्ट करके लिखे थे, आप यहाँ पे क्लिक करो एंड then text को क्लिक कर दो। सॉरी, टेक्स्ट को आपको नहीं जाना है, तो यहाँ पे आपको टेक्स्ट के प्रॉपर्टीज़ में नहीं जाना है, आपको ट्रांसफॉर्म में जाना है। तो ट्रांसफॉर्म को क्लिक कर दो एंड then यहाँ पे फर्स्ट ओपेसिटी को भी मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो आप क्लिक कर दो ओपेसिटी में एंड then यहाँ पे जाकर, सॉरी, तो यहाँ पे स्टार्टिंग में जो ओपेसिटी रहेगी ना वो कर दो ज़ीरो एंड then फिर अब आप स्टॉप वॉच में क्लिक कर दो। स्टार्टिंग में ज़ीरो है, थोड़ी सी आगे जाने के बाद ये हो जाएगी हमारी हंड्रेड परसेंट। सी, तो आप देख सकते हो बहुत सारी एनिमेशन एक साथ चल रही है, position, rotation and then opacity. See, तो कुछ इस तरह से हमारा चलता रहेगा। यहाँ पे आप web banner kind of thing बना सकते हो। एंड then यहाँ पे मान लो मैं किसी इमेज को भी यहाँ पे अप्लाई कर देता हूँ, जैसे पता चलना चाहिए कि कुछ ना कुछ स्क्रीन में चल रहे हैं, बट रहने दो। तो ये हो गया हमारा web banner kind of thing. बहुत ही बेसिक है, बहुत ही बेसिक से मैंने बताया है, आप देख सकते हो कुछ ऐसा। तो ये था हमारा सेकेंड क्लास After Effects के ऊपर में। I hope कि आज की क्लास अच्छी लगी है। तो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस चैनल को आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक आप पहुंचाइए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि वो लोग भी After Effects को प्रॉपरली सीख सके। तो मिलते हैं After Effects के न्यू टॉपिक में, तब तक के लिए नमस्कार, टेक केयर।